जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग Jahangir के बारे में जानेंगे कि Jahangir के कार्यकाल के बारे में, उसके बाद Shahjahan, उसके बाद Aurangzeb. जीतने का मज़ा तभी आता है मेरे दोस्त कि जीतने की मज़ा तभी आता है मेरे दोस्त जब लोग आपके हार का इंतजार करें। ओके, thank you. आइए अब हम लोग इस वीडियो में देखते हैं किसके बारे में, Jahangir के बारे में। अब हम लोग जानते हैं Jahangir के बारे में। Jahangir का जन्म पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। कब जन्म हुआ था? कब? पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में इसका जन्म हुआ। पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में जन्म होने के बाद Jahangir गद्दी पर कब बैठे? सोलह सौ पाँच ईस्वी में। Akbar की मृत्यु के पश्चात यह गद्दी पर बैठे सोलह सौ पाँच ईस्वी में। Jahangir का जन्म पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। इससे पहले मुगल वंश के शासक Akbar थे। Akbar के बाद Jahangir बने। Jahangir सोलह सौ पाँच ईस्वी में अपना कार्यभार संभालना शुरू किए। अब हम लोग देखते हैं कि Jahangir का जो पुत्र था, तो इसके Jahangir के पांच पुत्र थे। कौन? Jahangir के पांच पुत्र थे, खुसरो, परवेज, खुर्रम, शहरयार और जहांदार। Jahangir की पत्नी का क्या नाम था? ये noorjahan से ये विवाह किया था। किससे? noorjahan से। noorjahan, ये वही noorjahan है जो आसफ खां, यानी कि जो Akbar के दरबार में जो मानसी और आसफ खां जो रहता था, मानसी उसका सेनापति था और आसफ खां भी उसके साथ साथ कुछ सपोर्ट में रहता था। उसी का, उसी की जो बहन थी कौन? noorjahan, उसी से Jahangir ने शादी कर लिया। कब किया शादी? सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में शादी किया था। कितना? सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में Jahangir noorjahan से शादी कर लिया। इसका पहले भी इस noorjahan का Jahangir से निकाह होने से पहले भी इसका एक निकाह हुआ था। किसके साथ हुआ था? अली कुली बेगम। अली कुली बेगम, अली कुली बेगम के साथ पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में। कब? पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में इसका निकाह हो चुका था। जिस इसको एक उपाधि मिला था। क्या उपाधि था? शेर अफगान। शेर अफगान, शेर अफगान की से वो एक उपाधि मिली थी। और पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में इसका क्या हुआ? विवाह हो गया। पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में जब noorjahan का विवाह हुआ था अली कुली, अली कुली बेगम के साथ, वहाँ का शासक Akbar था। अब ये क्या किया, ये Jahangir ये चोट्टा क्या था, ये बहुत पागल था। ये ऐसे में सोलह सौ पाँच ईस्वी में शासक बना। कब? सोलह सौ पाँच में Jahangir शासक बना और सोलह सौ ग्यारह में शादी किया। और सोलह सौ सात में, कब? सोलह सौ सात ईस्वी में, सोलह सौ सात ईस्वी में Jahangir अली कुली जो बेगम था, इसका जो अली कुली था, इसको Jahangir के इशारे पर, यानी ये खुद के इशारे पर किसी दूसरे से इसको टपका दिया, यानी इसको खत्म कर दिया धरती से। कब अली कुली बेगम को कब उड़ा दिया इसको? सोलह सौ सात ईस्वी में। सोलह सौ सात ईस्वी में इसको टपका दिया धरती से और सोलह सौ ग्यारह में ये विवाह कर लिया। Jahangir के टोटल पांच पुत्र थे। Jahangir के कुल कितने पुत्र थे? पांच। खुसरो, परवेज, खुर्रम, शहरयार और जहांदार। जिसमें से ये चोट्टा इसको, इसको इतना इसको खुजली काटा कि ये कब सोलह सौ मात्र छः में, सोलह सौ पाँच में ये शासक बना और सोलह सौ छः में, सोलह सौ छः में ये इस पर आके आक्रमण कर दिया। किस पर? Jahangir पे। एक, एक सैन्य का एक टुकड़ी ये लिया और इस पर आक्रमण कर दिया। अब इसके सपोर्ट में सिखों के गुरु अर्जुन देव, कौन? अर्जुन देव, अर्जुन देव थे। अभी तक हम लोग जितना भी पढ़े क्या, और हम लोग देखते भी आए प्रैक्टिकली कि बाप बाप होता है और बेटा बेटा होता है। तो ये क्या किया ये चोट्टा खुसरो Jahangir को, Jahangir पर हमला कर दिया। कब? सोलह सौ छह में। लेकिन Jahangir तो हारने वाला था नहीं। सोलह सौ छह में चोट्टा इसको पकड़ के कैद कर लिया, खुसरो को अपना बड़ा बेटा पकड़ के कैद कर लिया। और ये, ये जो थे इसको गुरु, सिखों के जो गुरु थे अर्जुन देव, इनको पकड़ के ले गए और इनको फांसी दे दिए, यानी उसकी मृत्यु हो गई और खुसरो कैद कर लिया। अब क्या हुआ? खुर्रम, जिसका नाम पड़ा Shahjahan. कौन? खुर्रम। ये शासक बना। कब बना यह शासक? Jahangir के मृत्यु के बाद सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में। सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में यह शासक बना। और ये अब देखते हैं noorjahan की ओर। noorjahan शब्द का सर्वप्रथम हम लोग अर्थ जानने की कोशिश करते हैं। noorjahan शब्द का अर्थ होता है क्या? संसार की रोशनी। नाम तो बहुत बढ़िया था, ठीक ठाक दिखती थी, स्मार्ट भी दिखती थी। Jahangir था, दिया अली कुली बेगम को टपका सोलह सौ सात ईस्वी में, सोलह सौ ग्यारह में शादी कर लिया। इसके इशारे पे उस अली कुली बेगम को पहाड़ी पर से फेंकवा दिया गया था। सोलह सौ ग्यारह में शादी कर लिया। अब था क्या इसका, जो noorjahan और अली कुली बेगम, कौन, ये दोनों की जब विवाह हुए थे पंद्रह सौ चौरानवे में, कब? पंद्रह सौ चौरानवे में, तो इसके एक पुत्री हुई थी। उस पुत्री का नाम क्या था? इसके, इसके बेटी का क्या नाम था? लाडली बेगम।
लाडली बेगम। अनिल कपूर का लाडला फिल्म नहीं समझना आप लोग, मूवी जो होता है वो मत समझना। लाडली बेगम इसका नाम था। कब? पंद्रह सौ चौरानवे में शादी हुआ था ये लाडली बेगम का, ये दोनों से जन्म हुआ था। और noorjahan और Jahangir, Jahangir का कब शादी हुआ था ये दोनों का? सोलह सौ ग्यारह में। सोलह सौ ग्यारह में जब शादी हुआ तो इसका पुत्र ये शहरयार था, यानी इसमें शहरयार हुआ। फिर noorjahan का ही पुत्र हुआ कब? शहरयार। सोलह सौ ग्यारह में जब शादी हुआ उसके बाद तो ये शहरयार और लाडली बेगम का विवाह हो गया। शहरयार और लाडली बेगम का निकाह, ये दोनों निकाह कर लिए। ऐसे भी मुसलमान रिलीजन में चलता ही है, कजन से हो, हो सकता है, तो ये भी एक तरह से कजन ही हुए, तो ये दोनों में निकाह हो गया। Jahangir के टोटल पांच पुत्र थे, खुसरो, परवेज, खुर्रम, शहरयार, जहांदार। जिसमें खुसरो सबसे पहले अटैक कर दिया था, लेकिन बाप बाप होता है वो जीत गया और खुसरो को कैद कर लिया। फिर इसको राजा भी नहीं बनाया खुसरो को। खुर्रम जो Shahjahan के नाम से विख्यात है, Shahjahan फिर वहाँ का शासक बना। हाँ, अब हम लोग देखते हैं आगे महावत खां। एक महावत खां था, कब? महावत खां, महावत खां ये छोटा क्या किया सोलह सौ छब्बीस ईस्वी में। कब? सोलह सौ छब्बीस ईस्वी में noorjahan, आसफ खां यानी noorjahan का बड़ा भाई आसफ खां, noorjahan और ये Jahangir, ये तीनों को Jahangir, noorjahan और आसफ खां को सोलह सौ छब्बीस ईस्वी में झेलम नदी के तट पर बंदी बना लिया था। झेलम नदी कहाँ है? झेलम चिनाब सब कश्मीर के आसपास है, जम्मू कश्मीर में। तो वहां पे इन, इनको बंदी बना लिया था। कब? सोलह सौ छब्बीस ईस्वी में। noorjahan का, noorjahan तो इसको बाद में इसका नाम दिया गया, असली नाम noorjahan का क्या था? मेहरुन्निसा। क्या? मेहरुन्निसा noorjahan का असली नाम था, असली नाम था मेहरुन्निसा। और क्या क्या इसी समय कब Jahangir के ही शासनकाल में इंडिया अंग्रेजों का गुलाम लगभग कितने वर्षों तक रहा? सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध जीतने के बाद लगभग इंडिया अब किसके? अंग्रेजों के कब्जे में जा चुका था। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध जीतने के बाद। उसके बाद लगभग उन्नीस सौ सैंतालीस यानी कि सत्रह सौ सत्तावन और उन्नीस सौ सैंतालीस, एक सौ नब्बे साल का फासला है।
यानी सत्रह सौ सत्तावन और उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच का फासला कितना है? सत्रह सौ सत्तावन और उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच का फासला एक सौ नब्बे साल, यानी लगभग दो सौ वर्षों तक। दो सौ वर्षों तक अंग्रेजों का गुलाम जो रहा वो फर्स्ट एंट्री किसने दिया था अंग्रेजों को? यही Jahangir ने ही फर्स्ट एंट्री दिया था। कब? सोलह सौ नौ ईस्वी में, सोलह सौ नौ ईस्वी में दिया था। अब किन्हें दिया था आइए देखते हैं कब दिया था। सोलह सौ नौ ईस्वी में Jahangir ने दिया था इसको अनुमति। क्यों? व्यापारी करने के लिए। और पहला अंग्रेज कौन था? पहला अंग्रेज था कैप्टन हॉकिंस। कैप्टन हॉकिंस। यहीं से चोट्टा ये बर्बाद करना शुरू कर दिया था। यही चोट्टा था जो इंडिया में आया था सर्वप्रथम इंग्लिशमैन। क्या? इंग्लिशमैन यही था। और सोलह सौ नौ में आने के बाद जब परमिशन लिया, सोलह सौ नौ में आया, तो इस, इसका मुख्य उद्देश्य, उस समय इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? व्यापार। उस समय इसका मुख्य उद्देश्य व्यापार था। लेकिन व्यापार करते करते इसने क्या किया? पहले व्यापार किया, व्यापार को बड़ा फैलाया यानी विस्तार किया व्यापार को। और विस्तार करते करते हथियार का व्यापार, मसाला का व्यापार, इंडिया से मुख्यतः मसाला का व्यापार होता था। किसका? मसाला का। और मसाला का व्यापार हुआ। उसके बाद लूटने के काम में किसका व्यापार हुआ? लूटने के क्रम में सिर्फ सोने और चांदी यानी कि आभूषणों का सिर्फ व्यापार हुआ। उसको व्यापार हम लोग नहीं बोल सकते, आभूषणों की सिर्फ चोरी हुई। आज भी हीरा था वो कोहिनूर का हीरा, जिसे हुमायूं, हुमायूं दिवंगत राजा विक्रमजीत के परिवार से जो लिया था, दिवंगत राजा विक्रमजीत के परिवार से जो लिया था, उसे आज भी वो कोहिनूर का हीरा कहाँ है? कोहिनूर का हीरा ये आज भी है ब्रिटेन के वह म्यूजियम में इसे सजा के लोग दर्शन सिर्फ करते हैं आज और ला नहीं पाते हैं। व्यापार के मकसद से आया, लेकिन सोलह सौ नौ में आया, पचास से साठ साल यानी सौ साल मैक्सिमम होते होते इन्होंने इंडियन, इंडियन को, इंडिया के आदमी को देखते हुए इन्होंने फोड़ फाड़ करना शुरू कर दिया। और फोड़ते फाड़ते सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध लड़ा ही दिया। कौन सा? प्लासी का युद्ध। खैर अभी हम लोग इस टॉपिक पे चर्चा नहीं करेंगे, हम लोग नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं। इस पर हम लोग बहुत डिटेल से चर्चा करेंगे। अब हम लोग Shahjahan की ओर देखते हैं कि Shahjahan का क्या रहा रवैया अपने शासनकाल के दौरान।
Shahjahan कब शासन किया? 1627, यानी वही खुर्रम जिसका नाम था। कब? 1627 में इन्होंने गद्दी पर बैठा, यानी सिंहासन पर बैठा और सोलह सौ सत्तावन तक शासन किया। कब? सोलह सौ सत्तावन तक इन्होंने लगभग कि तीस वर्ष, लगभग तीस वर्ष तक इसका कार्यकाल रहा। Shahjahan का शादी किससे हुआ था? यानी Shahjahan का निकाह किससे हुआ था? अर्जुमंद बानो बेगम से। ये कौन थी? ये आसफ खां की पुत्री थी। कौन? आसफ खां की पुत्री थी। आसफ खां की पुत्री, आसफ खां की पुत्री थी। ये वही आसफ खां है noorjahan का बड़ा भाई, यानी आसफ खां इनके मामा लगेंगे। कौन? मामा। इनके अपने मामा की पुत्री से इन्होंने शादी किया। कब शादी इन्होंने कब किया था अपने निकाह? सोलह सौ बारह ईस्वी में। सोलह सौ बारह ईस्वी में इन्होंने निकाह कर लिया। इसका जन्म कब हुआ था? पंद्रह सौ चौरानवे बानवे ईस्वी में। सोलह सौ बारह में विवाह करने के पश्चात कौन? Shahjahan सोलह सौ बारह में जब विवाह कर लिया तो इसके पश्चात सोलह सौ इकतीस ईस्वी में, कब? सोलह सौ इकतीस ईस्वी में पीड़ा, पीड़ा प्रसव के कारण उसकी मृत्यु हो गई। किसकी? अर्जुमंद बानो बेगम के सोलह सौ इकतीस ईस्वी में मृत्यु हो गई। अपने प्रेमिका से यानी ये अपने पत्नी से अत्यंत प्रेम करते थे। कौन? Shahjahan. तो इन्होंने इनके याद में, इनके याद में क्या किया? tajmahal बना दिया। आगरा का जो tajmahal की देन है आज, आगरा का जो tajmahal है, कौन? tajmahal, वो आज इन्हीं का देन है, Shahjahan का। दुनिया में अजूबा के सातवां नंबर में इसका काउंटिंग होती है। ऑस्ट्रेलिया का जो सिडनी ओपेरा हाउस है उसका छठा नंबर में। तो ये आगरा का जो tajmahal है वो इन्हीं का देन है। इन्होंने अपने मुमताज महल, मुमताज महल के याद में ये इनसे अत्यंत प्रेम करते थे। मुमताज महल के याद में इन्होंने बनाया था। क्या बनाया था? आगरा के tajmahal. noorjahan को यानी अपनी माँ को कहाँ भेज दिया? लाहौर भेज दिया। दो लाख रुपए प्रति वर्ष की पेंशन देकर लाहौर भेज दिया, वहीं रहने खाने के लिए। जहाँ सोलह सौ, सोलह सौ इकतीस में ही भेजा था, बट सोलह सौ पैंतालीस में उनकी मौत हो गई। किसकी? सोलह सौ पैंतालीस ईस्वी में, सोलह सौ पैंतालीस ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई noorjahan की। noorjahan की मृत्यु हो गई सोलह सौ पैंतालीस ईस्वी में। ये जो Shahjahan थे इन्हें सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में, कब? सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में इन, इनके द्वारा एक अफवाह उड़ा दिया गया। इनके, इन, इनके किसी मंत्री संतरी के द्वारा एक अफवाह उड़ा दिया गया। वह अफवाह यह था कि Shahjahan की बीमार पड़ने के कारण, गंभीर रूप से बीमार पड़ जाने के कारण मृत्यु हो गई। ये छोटा मरा नहीं था, लेकिन ऐसे हल्ला कर दिया कि मर गया से। अरे जिंदे था, सोलह सौ सत्तावन में मस्त से राज कर रहा था। उस समय इसका एक को पुत्र वहां नहीं था। इसका जो सुजा जो बड़ा पुत्र था वो बंगाल में था, मुराद जो था वो गुजरात में था और औरंगजेब दक्कन में थे। अब ये तीनों छोटा तीन जगह था, तो ये तीनों आपस में लड़ने लगा सब कि हम हम राजा बनेंगे, हम राजा बनेंगे, हम शासक बनेंगे, सब लड़ने लगा तीनों। तो इन्होंने क्या किया, औरंगजेब और सुजा लड़ गए, तो फिर सुजा हार गए इसमें, ये भी लड़ गए, मुराद भी, मुराद भी हार गए। और सोलह सौ अंठावन ईस्वी में, कब? सोलह सौ अंठावन ईस्वी में यही छोटा औरंग, इसी को औरंगजेब, कौन? औरंगजेब, किसको? Shahjahan को पकड़ के, Shahjahan, Shahjahan को पकड़ के कारावास में डाल दिया, यानी जेल में डाल दिया, जहां सोलह सौ छियासठ ईस्वी को, सोलह सौ छियासठ ईस्वी को उसकी मृत्यु हो गई। किसकी? Shahjahan की सोलह सौ छियासठ ईस्वी में मृत्यु हो गई कैदी के रूप में। आठ साल उन्होंने बिताया। कब? अंठावन और आठ छप्पन, सॉरी छियासठ, अंठावन आठ छियासठ, यानी कि आठ साल कैदी के रूप में उन्होंने बिताया। इसके छोटे पुत्र औरंगजेब ने इन्हें कारावास में डाल दिया। हम लोग देखते हैं औरंगजेब के बारे में। औरंगजेब का जन्म, औरंगजेब का जन्म हुआ था सोलह सौ अठारह ईस्वी में। कब? सोलह सौ अठारह ईस्वी में इसका जन्म हुआ। सोलह सौ अठारह ईस्वी में गुजरात में इसका जन्म हुआ और सोलह सौ अंठावन ईस्वी में इन्होंने गद्दी पे बैठा था। किसे? अपने पिता को बंदी बनाकर सोलह सौ अंठावन ईस्वी में इन्होंने गद्दी पर बैठा और सत्रह सौ सात ईस्वी तक इन्होंने राज किया। यानी सत्रह सौ सात ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई थी। बीस फरवरी सत्रह सौ सात ईस्वी को इसकी मृत्यु हो गई। बीस फरवरी, बीस दो दो सत्रह सौ सात को इसकी मृत्यु हो गई थी। इन्होंने निकाह किया। इन्होंने निकाह कब किया? सोलह सौ सैंतीस, यानी सोलह सौ सैंतीस, मात्र उन्नीस वर्ष की एज में इन्होंने निकाह कर लिया। किससे? दिलरास बानो बेगम से इन्होंने निकाह कर लिया सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में। सोलह सौ अंठावन ईस्वी में इन्होंने अपने पिता को बंदे बनाकर खुद को अपने राजा बना लिए और इन्होंने सोलह सौ पैंसठ, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिए। उसमें से कौन कौन सा मंदिर तोड़ा गया था? सोमनाथ मंदिर, विश्वनाथ मंदिर जो बनारस में है, केशवनाथ केस, केशव राय मंदिर था। ये सभी मंदिरों को पूर्ण रूप से ध्वस्त कर दिया गया था। कब? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। ये सुन्नी मुसलमान धर्म को ये मानते थे, सुन्नी मुस्लिम धर्म के थे। औरंगजेब का बचपन का सबसे ज़्यादा समय noorjahan के पास बिताया था। कब? noorjahan के पास इन्होंने बिताया था।
जो इनकी क्या लगती है, दादी लगती है। युद्ध समराइज करके एक युद्ध का टॉपिक बनाएंगे, यानी एक शॉर्ट वीडियो आएगा, उसमें युद्ध के बारे में रहेगा दो तीन मिनट का, उसमें सारा युद्ध मुगल वंश का और ट्रिक भी उसका डाल देंगे। हौसला अभी भी जिंदा रख, आप लोग मेहनत कीजिए, सफलता आपके चरणों में आएगी। ओके।